दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए पहले हम लोग एनालिसिस कर लेते हैं आज की अपनी intraday ट्रेड का और उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा स्टॉक था टाटा मोटर्स का। इसे बाय करना था तीन सौ चौरानवे पर और शॉर्ट सेल करना था तीन सौ छिहत्तर पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था तीन सौ बयासी पर और इसने हाई मारा तीन सौ चौरासी पॉइंट छः पाँच का। तो दोस्तों, इस तरह से यह स्टॉक अपने बाय वाले पॉइंट पर नहीं पहुंच पाया तो इस स्टॉक में आपको बाय करने का मौका नहीं मिला होगा, लेकिन इस स्टॉक में आपको शॉर्ट सेल करने का अवश्य ही मौका मिला होगा। इस स्टॉक को शॉर्ट सेल करना था तीन सौ छिहत्तर पर, पहला टारगेट तीन सौ चौहत्तर का, दूसरा टारगेट तीन सौ अड़सठ का। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस स्टॉक ने लो मारा तीन सौ छाछठ पॉइंट दो का। इस तरह से दोस्तों इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के दोनों टारगेट्स को अचीव किया और एक बहुत अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद करता हूं कि इस स्टॉक में आप सभी लोगों ने प्रॉफिट बुक किया होगा। अब हम लोग देख लेते हैं कि कल हम किस स्टॉक में ट्रेड डालने वाले हैं। कल का स्टॉक है H D F C life. आप चाहें तो intraday की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। इसे बाय किया जा सकता है पाँच सौ तिरपन पर, पहला टारगेट पाँच सौ छप्पन का, दूसरा टारगेट पाँच सौ साठ का। अगर यही नीचे गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं पाँच सौ इकतालीस पर, पहला टारगेट पाँच सौ अड़तीस का, दूसरा टारगेट पाँच सौ बत्तीस का, और इस स्टॉक में स्टॉप लॉस रहेगा फोर पॉइंट। तो दोस्तों प्रॉपर ब्रेकआउट होने पर एंट्री लीजिए और मिनिमम प्रॉफिट बुक करने की ज़्यादा कोशिश करिए। इस टाइम जैसी मार्केट चल रही है, इस टाइम बहुत ज़रूरी है कि आप मार्केट से प्रॉफिट पर ही बाहर जाएं, लॉस मत हो, ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखिए और स्टॉप लॉस को ज़रूर लगाइए। स्टॉप लॉस को लगाइए, मिनिमम प्रॉफिट पहले बुक करिए और टारगेट अचीव हो जाने के बाद मार्केट में वेट मत करिए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। कल आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।